हेलो बच्चों, good evening, good evening, good evening. Yes, तो microbiology है ना, तो फार्मास्यूटिकल microbiology में आज हम लोग देखेंगे यूनिट नंबर फोर के बारे में। यूनिट नंबर फोर का लेक्चर नंबर वन है। Okay, yes Randhir, good evening. इसमें हम लोग देखेंगे aseptic area और माइक्रोबियल कंट्रोल के बारे में। और आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं that is designing of the aseptic area. Aseptic area कैसे डिजाइन किया जाता है, laminar फ्लो इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे, सोर्सेज ऑफ कंटामिनेशन, कहां कहां से कंटामिनेशन आ सकता है, ठीक, और उस कंटामिनेशन को प्रिवेंट करने के क्या-क्या मेथड हो सकते हैं, इतनी चीजों के बारे में हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। चलो भाई शुरू करते हैं, कोशिश करेंगे तीन या चार लेक्चर में इसको हम लोग खत्म कर दें, ठीक, प्रॉपरली। हाँ, इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो मेन गोल क्या होता है aseptic area का। बेसिकली aseptic area क्या है, कंट्रोल्ड एरिया जिसको हम बोलते हैं। कंट्रोल किस पे करोगे? कंट्रोल कंटामिनेशन पे करोगे, माइक्रोबियल ग्रोथ पे करोगे, जहां पे चीजें ऐसा नहीं कि पूरी तरह, लेकिन ये क्या कंट्रोल्ड है, है ना। Design such as the aseptic और sterile environment which provide controlled environment so that the entrance of viable microorganism, जिंदा माइक्रो ऑर्गेनिज्म और नॉन वायबल पार्टिकल यानी जिसको हम कंटामिनेंट्स बोलते हैं, can be minimised. Controlled area का मतलब जो चीजें नुकसान करने वाली हैं हमारे फॉर्मुलेशन को, जो कंटामिनेट करने वाली हैं, चाहे वो वायबल जिंदा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो या नॉन वायबल पार्टिकल्स हो, नॉन लिविंग पार्टिकल्स हो या कोई भी कंटामिनेंट्स हो, उनको हम मिनिमाइज कर सकें, ऐसे एरिया को हम aseptic area बोलते हैं। कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट क्या करता है? ये रोकता है क्रॉस कंटामिनेशन को of compound of sterile preparation. Cross contamination का मतलब भाई माना भाई जो इंडस्ट्री है, ऐसा तो नहीं कि वहां कोई केवल एक प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक, कई सारे प्रोडक्ट बन रहे हैं। जैसे देखो एक फिगर दिखाता हूं, ये देखो, ठीक है, देखो ध्यान से, ये कॉरिडोर है, है ना, कॉरिडोर है, यहां पे अलग-अलग देखो रूम है, है ना, अलग-अलग रूम है। जैसे सपोज करो ये एक मैन्युफैक्चरिंग एरिया है, इसके अंदर काम हो रहा होगा, है ना, ये एक अलग एरिया है, ये एक एरिया है, ठीक, वैसे ही उसके अपोजिट साइड में भी एरिया है। ये अलग-अलग एरिया है जहां पे फॉर्मुलेशन हो रहा है।
तो क्रॉस कंटामिनेशन का मतलब मान लिया यहाँ पे ए प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, यहाँ पे बी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, ठीक। अब जब डोर ओपन होता है बाहर की तरफ को, कहाँ ओपन होगा? बाहर की तरफ को। हमेशा ध्यान रखना, इंडस्ट्री में जब जाओगे तो ये डोर कभी भी अंदर को नहीं ओपन होगा, हमेशा बाहर की तरफ को ओपन होगा, ठीक। तो ऐसा ना हो कि इस, ये प्रोडक्ट इधर आ जाए और ये प्रोडक्ट इधर आ जाए, इसी को बोलते हैं क्रॉस कंटामिनेशन। मतलब इधर का प्रोडक्ट इधर ना चला जाए, इधर का प्रोडक्ट इधर, इस मतलब ये प्रोडक्ट उसमें ना मिल जाए, वो प्रोडक्ट उसमें ना मिल जाए, है ना। तो ये इंडस्ट्री का है। किस इंडस्ट्री का? जहाँ मैं काम करता था, एग्जैक्टली बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। यहाँ पे इस जगह पे कंप्रेशन एरिया है, ठीक है, जो सबसे पहला वाला डोर दिख रहा है कंप्रेशन एरिया है। बीच कंप्रेशन एरिया के जस्ट बगल कोटिंग का एरिया है, ठीक है। कोटिंग के एरिया के जस्ट बगल क्वारंटाइन एरिया है। कौन सा है? क्वारंटाइन एरिया है, है ना, क्वारंटाइन। और ये लास्ट वाला ये चेंज पार्ट रूम है, चेंज पार्ट रूम है जहाँ पे जो मशीनों के पार्ट्स होते हैं वो रखे जाते हैं, है ना। तो इस तरीके से हम लोग जो है सोचो इसी एरिया में काम करते थे, ठीक। तो ये था क्रॉस कंटामिनेशन, इसको बोलते हैं क्रॉस कंटामिनेशन, राइट। तो कहने का मतलब एक साथ कई सारे प्रोडक्ट बन रहे हैं तो इधर का प्रोडक्ट इधर, इधर का इधर, इधर का इधर ना आ जाए, आपस में मिलावट मिक्सिंग ना हो, उसी को बोलते हैं क्रॉस कंटामिनेशन। तो ए कंट्रोल किससे? क्रॉस कंटामिनेशन कंपाउंड का, है ना। Reduce the contamination related risk, ऐसे सभी तरह के कंटामिनेशन, ऐसे सभी तरह की मिलावट जिससे हमारे प्रोडक्ट को नुकसान हो सकता है, रिस्क हो सकता है, ठीक, उन सबको कंट्रोल किया जाता है इस कंट्रोल्ड एरिया में। All compounding should be done within the primary engineering control. जितना भी कंपाउंड्स बनाए जा रहे हैं बाकायदे मतलब इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी की मदद से, जैसे laminar air flow hood, laminar air flow hood एक Laminar बेंच होता है जहाँ पे भाई पूरे रूम, कई बार क्या होता है हम पूरे रूम को एसेप्टिक बना लेते हैं और कई बार पूरे रूम को अगर एसेप्टिक नहीं बना पाए तो Laminar है, है ना, Laminar है जो एसेप्टिक हो सकता है। मात मीन्स ये हमने एक एरिया बना दिया, इस एरिया को हमने कंप्लीट कर दिया एसेप्टिक, ठीक। Laminar फ्लो क्या होता है, आप अपने कॉलेज में जब पता करोगे, फार्मास्यूटिक्स की लैब में जाओगे तो वहाँ आपको देखने को मिलेगा। तो दो तरीके के बेसिकली ये Laminar होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल होता है, एक वर्टिकल होता है।
एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल, इसमें और कुछ नहीं होता। जो वर्टिकल होता है उसमें ऊपर से वर्टिकली एयर नीचे सर्कुलेट करती है, जो हॉरिजॉन्टल होता है हॉरिजॉन्टल में हॉरिजॉन्टली एयर सर्कुलेट करती है। सिर्फ एयर जिस डायरेक्शन में सर्कुलेट करती है उसी डायरेक्शन की वजह से उसका नाम पड़ जाता है, ठीक। अगर वर्टिकली ऊपर से नीचे की तरफ जाएगी तो उसको क्या बोलेंगे, वर्टिकल, वर्टिकल Laminar फ्लो, और अगर हॉरिजॉन्टल आएगी तो उसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल Laminar फ्लो, ठीक। तो आपके कॉलेज में होगा तो आप वहां देखोगे तो एग्जैक्टली पता चल जाएगा, ओके। तो हम क्या करते हैं, चाहे पूरे एरिया को या फिर हम Laminar को, ये एक ऐसी जगह है कि पूरा एरिया भले ही हमारा क्लीन में हो, क्लीन में हो मतलब वो एसेप्टिक नहीं है, लेकिन ये जो हमारी असेंबली है, ये जो हमारा Laminar फ्लो बेंच है, ये कंप्लीट क्या है, एसेप्टिक है। यहाँ पे हम काम कर सकते हैं, ओके, यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं, जिसको बोलते हैं वर्क बेंच। Laminar को क्या बोलते हैं, वर्क बेंच, मतलब हम यहाँ बैठ के एसेप्टिक काम कर सकते हैं, ओके। बायोलॉजिकल सेफ्टी कैबिनेट भी बोल सकते हो इसको, कंपाउंडिंग एसेप्टिक आइसोलेटर भी बोल सकते हो, है ना। तो कई नामों से इसको जाना जाता है, कई नामों से इसको जाना जाता है। Laminar फ्लो भी बोल सकते हो, कंपाउंडिंग aseptic, aseptic आइसोलेटर भी बोल सकते हो, बायोलॉजिकल सेफ्टी कैबिनेट भी बोल सकते हो। तो मेरे ख्याल से Laminar का कॉन्सेप्ट तुम लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक। अब designing the aseptic area, aseptic area design करने में क्या-क्या फीचर्स उसमें होने चाहिए, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। Aseptic area is the area where strict control measure adopt avoid contamination. Ultimately ध्यान रखो, जितना ज्यादा, देखो तीन रेंज दी गई हैं, एक है क्लीन, ठीक, एक है एसेप्टिक, एक है स्टेराइल, ठीक है। अब देखो यहां पे थोड़ा बहुत कंटेमिनेशन रहेगा, जैसे जैसे आप इस डायरेक्शन में बढ़ते जाओगे कंट्राम कंटामिनेशन का लेवल रिड्यूस होता जाएगा। मतलब यहां पे थोड़ा रह सकता है, यहां पे कंट्रोल किया जाता है, रिड्यूस कर दिया जाएगा, और यहां एकदम खत्म। स्टेराइल में बिल्कुल भी कंटामिनेशन होगा ही नहीं। भाई सिंपल सी चीज समझने की कोशिश करो, सिंपल पोछा लगा दिया है ना, घर में लाइजॉल से पोछा लगा दिया, ठीक, और इसका मतलब यह है कि हमने एसिड से धो दिया, तो पोछा लगाओगे तो कुछ बहुत रह जाएगा, है ना, केमिकल से धोगे तो कंट्रोल्ड हो जाएगा, सारा का सारा हंड्रेड परसेंट नहीं रिमूव होगा, लेकिन एसिड से जब धोगे तो पूरी तरीके से जल जाएगा, मतलब सौ परसेंट कोई माइक्रोब्स नहीं रह जाएगा। तो एक समझाने के लिए बताया मैंने कि इस तरीके से इस चीज को समझ सकते हो, राइट। तो प्रॉपरली aseptic area कैसा है, कंट्रोल्ड एरिया है, इसको क्या बोलते हैं, कंट्रोल्ड एरिया।
चाहे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, चाहे वाइबल मतलब जिंदा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, वाइबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म या नॉन वाइबल पार्टिकल्स, उन सबको कंट्रोल करते हैं किस लेवल तक, जिस लेवल तक हमारे प्रोडक्ट को रिस्क ना हो सके, हमारे प्रोडक्ट को कोई नुकसान ना हो सके, उस लेवल तक यहाँ पे हम क्या करते हैं, एसेप्टिक सिचुएशन को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। इसमें देखो प्रोसीजर स्पेस ऑनवर्ड हो सकता है, एसेप्टिक एक डेडिकेटेड एरिया है, मतलब पूरे एरिया को देखो ये क्या है, कंप्लीट रूम है, कंप्लीट रूम है, ठीक। ये क्या है, ये डेडिकेटेड एरिया हो गया, जैसे Laminar फ्लो, पूरा पूरा एरिया ना करके Laminar फ्लो कर दिया। स्टेराइल के केस में हम पूरे रूम को स्टेराइल कर देते हैं, यहाँ पे एरिया का चक्कर नहीं है, एरिया या ऑनवर्ड्स स्टेराइल नहीं हो सकता, ठीक, मतलब कोई चांस ही नहीं, पूरे रूम को ही स्टेराइल करना पड़ेगा, कोई चांस नहीं बनता है किसी तरह के कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म का। हंड्रेड परसेंट क्लीन एरिया चाहिए। ग्लव्स की बात करें कैसे इस्तेमाल करने चाहिए, तो यहाँ पे साबुन से धो के इस्तेमाल कर लो, यहाँ पे स्टेरलाइज ग्लव्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक, और यहाँ पे स्टेराइल सर्जिकल ग्लव्स का इस्तेमाल किया जाता है, किसमें, स्टेराइल में। हैंड हाइजीन की बात करें, अगर हम एरिया के अंदर जाते हैं तो हाथ कैसे हाइजीन करते हैं, ये रूटीन हाइजीन, साबुन डेटॉल चाहे चाहे से धो लो। इसमें एंटीसेप्टिक 70% आईपीए आइसोप्रोपाइल अल्कोहल से, और स्टेराइल कंडीशन में जब आप जाओगे तो सर्जिकल स्क्रब करते हैं, पहले हाथ को अच्छे से सर्जिकली वॉश करते हैं, उसके बाद आयोडोफोर से सैनिटाइज करते हैं, ताकि माइक्रोब्स के होने के चांसेस एकदम जीरो हो जाएं। स्किन एंटीसेप्सिस की बात करें तो यहाँ पे कोई चांस नहीं है, यहाँ अल्कोहल से करते हैं, और यहाँ पे लॉन्ग एक्टिंग एजेंट की, ताकि आप जितने देर तक एरिया में रह सको आपके अंदर माइक्रोब्स ग्रो ना कर पाए। स्टेराइल फील्ड की बात करें, यहाँ कोई स्टेराइल फील्ड नहीं है, यहाँ पे भी एसेप्टिक में भी कोई स्टेराइल फील्ड नहीं है, यहाँ पे लॉन्ग एक्टिंग यस बिल्कुल स्टेराइल फील्ड होती है, ठीक है। स्टेराइल गाउन और मास्क की जरूरत क्लीन एरिया में कोई जरूरत नहीं है, Aseptic area में कोई जरूरत नहीं, लेकिन स्टेराइल एरिया में क्लीन मास्क और गाउन की जरूरत पड़ती है। तो ये एक नॉर्मल डिजाइन किया जाता है इस तरह से Aseptic area, इस तरीके से वहां पे व्यवस्थाएं अवेलेबल कराई जाती हैं। ओके, बिल्डिंग कैसी होगी, बिल्डिंग का डिजाइन, कंस्ट्रक्शन और प्रोडक्शन फैसिलिटीज, ध्यान दो इस चीज को। इसमें पहले समझो कि क्या-क्या चीजें हैं, क्या बोलते हैं, है ना। ये क्या है, इसको बोलते हैं एयर लॉक सिस्टम। क्या बोलते हैं, एयर लॉक। एयर लॉक क्या है, प्रेशराइज्ड एयर से ये लॉक रहता है। हर एरिया के बीच में, हर एरिया के बीच में एक चेंज रूम टाइप होता है। क्या रहता है, चेंज रूम, मतलब बाहर के एरिया से, जैसे सपोज करो ये कौन सा एरिया है, ये आउटसाइड है। आउटसाइड का मतलब नॉन कोर एरिया कह सकते हो, है ना, नॉन कोर एरिया कह सकते हो।
नॉन कोर एरिया, ठीक। अब किसी दूसरे एरिया, नॉन कोर से मतलब कोई दूसरा एरिया समझ लो, किसी भी एरिया से जब आप दूसरे एरिया में जाते हो तो वहां पे बीच में आपको एयर लॉक से होके जाना पड़ता है। आप इधर से नहीं जा सकते, इधर से कोई रास्ता नहीं मिलेगा, इधर से कोई रास्ता नहीं, इधर से कोई रास्ता नहीं, इधर से अगर आप इस एरिया के अंदर जाना चाहते हो तो आपके पास एक ही तरीका है, एयर लॉक। एयर लॉक से ही होके जाना है। यहां पे आपको इस एरिया से रिलेटेड आपको सेफ्टी मेजर्स लेने होंगे। जो भी सेफ्टी मेजर्स हैं, अगर यहां पे जाने के लिए आपको ओवर गाउनिंग की जरूरत है, वहां पे एसओपी लिखी होगी, जो भी बताया ना सेफ्टी मेजर्स में, अगर over gowning, hand gloves, head gear और पैरों में अगर बूटी पहननी होगी तो यहाँ पे चेंज रूम में आपको सब कुछ मिलेगा। यहां से वो सारा गाउनिंग, ओवर गाउनिंग वेयर करके सेफ्टी मेजर्स लेके तब आप जा सकते हो। कहां पे आपको प्रिपरेशन कंपाउंडिंग एरिया में जाना है वहां जा सकते हो, आपको स्टोर में जाना है तो स्टोर में जा सकते हो। यहाँ पे क्लीनअप एरिया है, जहां पे क्लीनअप एरिया में क्या करते हैं, जिन चीजों की पैकिंग करनी होती है, जो चीज बनानी होती है उनकी क्लीनिंग, मतलब एक तरह का वॉशिंग एरिया समझ लो, क्लीनअप एरिया है, ठीक। यहाँ पे कंपाउंडिंग एंड प्रिपरेशन, जो फॉर्मुलेशन किया जा रहा है उसकी कंपाउंडिंग की जाएगी, ठीक। इस एरिया में हम क्या करेंगे, इस एरिया में एसेप्टिक फिलिंग करेंगे। क्या करेंगे, जो हमने बनाया है Aseptic area में, जैसे लिक्विड प्रोडक्ट होते हैं उनकी हम क्या करते हैं, फिलिंग करते हैं वायल या बॉटल में। यहां पे चीजों को हमने क्या किया, वॉश किया। वॉश करने के बाद एज सच देखो ध्यान से, इधर से इधर नहीं जा सकते, इधर से इधर नहीं जा सकते। वॉश करने के बाद आपको स्टरलाइज कराना है, स्टरलाइज कराने के बाद आप प्रिपरेशन एरिया में लेके जाओगे, ठीक। स्टरलाइज कराने के बाद वायल कहां जाएगी, एसेप्टिक फिलिंग एरिया में, जिसमें फिलिंग हो जाएगी। और जब फाइनली फिलिंग हो गई तो क्या करोगे उसको, या तो अगर आगे आपका पैकिंग एरिया खाली है, अगर पैकिंग एरिया खाली तो आप इसे सीधा पैकिंग में ले आओगे, अदरवाइज एक स्टोरेज सेक्शन होता है बीच में कुछ देर के लिए, जिसको बोलते हैं ना रिले सिस्टम। जैसे आप फ्लाइट से कहीं जाते हो, फ्लाइट कनेक्टिंग होती है तो बीच में एयरपोर्ट पे कुछ देर के लिए रोका जाता है। उसी तरीके से क्वारंटाइन एरिया होता है। क्वारंटाइन एरिया कोई स्टोरेज एरिया नहीं है, लेकिन नेक्स्ट स्टेज में जाने से पहले, किसी भी स्टेज में जाने के पहले बीच में क्वारंटाइन एरिया से गुजरना पड़ता है। यहां पे मटेरियल रखा जाएगा और जैसे ही पैकिंग लाइन खुल जाएगी, मतलब फ्री हो जाएगी, जो बाकी की पैकिंग हो रही वो फिनिश हो जाएगी, तो तुरंत नया बैच पैकेजिंग एरिया में लग जाएगा, ठीक। पैकेजिंग में आने के बाद इसका क्वालिटी कंट्रोल कर लेते हैं और क्वालिटी कंट्रोल के बाद के बाद इसको फाइनली हम गोडाउन में, जिस जिसको हम बोलते हैं स्टोरेज गोडाउन, वहां पे रखवा दिया जाता है। और फिर जब उसका टाइम आता है इंडेंट कंप्लीट होने का, तो ये शिप करके वेंडर के पास पहुंचा दिया जाता है, जिसको भी रिक्वायरमेंट होती है, जिसने भी बनवाया है, जो भी जिसको भी मार्केटिंग जहां पे भी इसकी मतलब एक्सपोर्ट करना है, या किसी वेंडर ने बनवाया है, या किसी मार्केटिंग वाले ने बनवाया है, जिसने भी बनवाया उसकी चीज बना के, हमारा काम क्या है, बना के पैक करके क्वालिटी कंट्रोल रिपोर्ट लगा देना। ओके, तो यहां तक का काम वेयर, बाकी का काम आगे वेयर हाउस वालों का है, वेयर हाउस वाले फिर इसको जो है कंसाइनमेंट आगे पहुंचा देते हैं। तो इस तरीके से हमारा प्रॉपर एरिया डिजाइनिंग की जाती है, ध्यान रखा जाता है। सबसे पहले समझो एयर लॉक। आप जब इंडस्ट्री विजिट करने जाओगे या इंडस्ट्री में काम करने जाओगे, तो जैसे ही इंडस्ट्री के अंदर घुसते हो, पहले तो खूब बड़ा सा हवा का पंखा लगा होगा गेट पे ही, है ना, वो सबसे पहले तुम पे हवा मारेगा। हवा बहुत तेजी से मारेगा वर्टिकली, इसलिए मारेगा ताकि तुम्हारे ऊपर कोई डस्ट पार्टिकल, कोई मच्छर मक्खी जो भी तुम्हारे कपड़ों से चिपका हो वो पूरा खत्म हो जाए, मतलब पूरा जो है उड़ जाए बाहर को। उसके बाद जैसे ही इंटर करोगे, जैसे ही इंटर करोगे तो वहां पे आपको हैंड वॉश करने का और पैर वॉश करना, हाथ और पैर वॉश करने के लिए टॉयलेट वगैरह और ड्रायर, ये सारी व्यवस्थाएं होंगी। उसके बाद फिर आप पहुंचोगे एयरलॉक में। एयरलॉक को ही हम चेंज रूम बोल सकते हैं। यहाँ पे आप अपने जो घर के कपड़े हैं उनको उतारोगे, वहां जो इंडस्ट्री के कपड़े हैं उन कपड़ों को पहनोगे, वहीं का शूज पहनोगे, जूता पहनोगे, अपने जूते उतारोगे और फिर जाके आगे एरिया के अंदर इंटर करोगे। एरिया के अंदर भी कई सारे एरिया होते हैं। अब किसी भी एरिया में अगर आपको जाना है तो बीच में एयर लॉक होगा, उस एयर लॉक पे आगे का जो भी चीजें हैं उसके सेफ्टी मेजर्स होंगे। अगर दोबारा से गाउनिंग के ऊपर ओवर गाउनिंग की प्रोसीजर है तो वो करनी पड़ेगी, राइट। तो इस तरह से Aseptic area में जाने के लिए ये सेफ्टी मेजर्स लेने होते हैं। इस तरीके से कभी भी Aseptic area का अगर डिजाइन बनाने को आ जाए तो सेम टू सेम यही चीज बना देना। Okay, production for sterile product, production for sterile product is carried out in clean atmosphere. मतलब जो भी स्टेराइल इंजेक्टेबल्स वगैरह होते हैं उसको कहां पे करते हैं हम? क्लीन एरिया, क्लीन एटमॉस्फेयर में। Environment should be free from quality microbes and dust particle contamination. Clear? Limit contamination is essential to reducing product contamination. अगर वहां पे कंटामिनेंट्स या कंटामिनेशन जो भी करता है वो अगर रिड्यूस हो गया, उसका नंबर रिड्यूस हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है प्रोडक्ट का कंटामिनेशन ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। Production area is having many other small areas. Production area में बहुत सारे एरिया होते हैं, हमने बताया, जैसे क्लीन अप एरिया हो गया, कंपाउंडिंग एरिया हो गया, Aseptic area हो गया, क्वारंटाइन एरिया हो गया, पैकेजिंग एरिया हो गया, है ना, जो हमने अभी आपको एक्सप्लेन किया कि इन एरिया में कौन-कौन से काम होते हैं।
ओके, मैंने एग्जैक्टली बताता हूँ इन एरियाज में तो हम लोग काम करते थे, दस साल मैंने बिताया इसी में, तो इसलिए इनकी पिक्चर्स बिल्कुल जब मैं समझाता जाता हूँ तो पिक्चर्स दिमाग में चलती जाती हैं। ठीक है, जैसे मैंने ये समझाया आपको, बिल्डिंग कैसी होनी चाहिए भाई, बिल्डिंग ऐसी होनी चाहिए जो दिख रही है बिल्कुल। अब देख के सोचो, ये फोटो नाइट की है, रात की, और मेरे ख्याल से बारह एक बजे के आसपास की फोटो है ये। कितने? रात के बारह एक बजे के आसपास। तो इंडस्ट्रीज में नाइट नहीं होती, रात नहीं होती। खास चीजें ध्यान दो क्या क्या है। हाँ, तो यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं किसके बारे में देखेंगे, <clears throat> किस तरीके से बिल्डिंग का डिजाइन होगा। सबसे पहले बात करेंगे फ्लोर कैसा होगा, वॉल कैसी होगी, सीलिंग कैसी होगी, मतलब जमीन, दीवालें और छत के बारे में बात करते हैं। चलो भाई फोटो लेके दिखा देते हैं आपको और चीजों को समझाने की कोशिश की जाती है। अब देखो भाई, हम फ्लोरिंग की बात करें, फ्लोरिंग देखो एकदम कैसी साइन कर रही है, इस तरीके से बनाई गई है, इस तरीके से कि अगर हेयर पार्टिकल्स भी यहाँ पे गिर जाए तो शाइन करेगा, डस्ट भी गिरेगी तो शाइन करेगी, पता चल जाएगी। क्लीनिंग बहुत आसान होनी चाहिए, बहुत स्मूथ सरफेस होनी चाहिए। वॉल देखो बाकायदे इपॉक्सी लगी हुई, बिल्कुल चिकनी, ताकि डस्ट पार्टिकल भी इस पर रुक ना सके, वो भी नीचे आ जाए। अब ये जो जो छत होती है, उसके छत और दीवार के जो कॉर्नर्स होते हैं, ये कभी कॉर्नर्स बने नहीं होते, ये हमेशा राउंड सर्किल में होते हैं, ताकि घरों में देखो क्या है, कोने बने होते हैं, तो कोनों में क्या अक्सर जाले लग जाते हैं, डस्ट बैठ जाती है। अब ये सर्किल में होने की वजह से देखो ध्यान से, कहीं कोई कोना दिखाई नहीं देगा। सर्किल में होने की वजह से साफ सफाई, क्लीनिंग बहुत आसान हो जाती है। कहीं पे किसी दीवार पे, किसी जमीन पे आपको लाइट नहीं मिलेगी। लाइट कहाँ है? सारी की सारी लाइटें ऊपर लगी हुई हैं। ये देखो वेंटिलेटिंग, वेंटिलेशन वाले जो हम हेपा फिल्टर की बात करते हैं, ये देखो सब जगह अल्टरनेट ये हेपा फिल्टर्स लगे हुए हैं। काहे के लिए? हवा के लिए, एयर कंडीशन देने के लिए। जितनी भी लाइटें हैं ये सारी की सारी लाइटें कहाँ? छत पे लगी हुई हैं और कोई लाइट खुली नहीं है, ग्लास के फ्रेम के साथ सेट है, ताकि वहां पे कोई भी जो प्रोडक्ट बन रहे हैं यहाँ पे, जैसे एक टाइम पे एक मैन्युफैक्चरिंग एरिया दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, एरिया ज्यादा दिख रहे हैं लेकिन हमने सिर्फ पांच दिखाए, पांच दिखाए क्योंकि बाकी के एरिया क्या है, क्वारंटाइन एरिया है। मतलब नेक्स्ट स्टेप में जाने से पहले जो एक स्टेप में रुका जाता है उस स्टेप को हम क्वारंटाइन कुछ देर के लिए, है ना। तो इस तरीके से हमारी छत की डिजाइनिंग, फ्लोर और रूफ होती है। अब पढ़ने की कोशिश करते हैं थ्योरी में क्या बताया गया है।
All the floor, wall, ceiling must be smooth, easy to clean, disinfected, to be constructed to minimize microbial and particular contamination. तो जो चीजें यहाँ पे रहें, जो चीजें रहें वो आसानी से विजिबल हो जाएं, आसानी से दिख जाएं, ऐसी बनानी चाहिए। बिल्कुल देखो कोर एरिया जहां पे मैन्युफैक्चरिंग होती है बिल्कुल ऐसे ही एरिया होता है। जब आप लोग इंडस्ट्री विजिट करने जाओगे ना तो ये जो ग्लास लगा हुआ ना दरवाजा, अंदर तो जाने देते नहीं है विजिट करने में, ये जो दरवाजा है इस दरवाजे के पास ये ग्लास है, वहीं से दिखा देंगे कि देखो भाई वहां पे ये बन रहा उस रूम में, उस रूम में ये बन रहा, उस रूम में ये बन रहा है, अंदर से कुछ नहीं दिखाते, ठीक। क्योंकि हम लोग भाई जब हम लोग काम करते थे तो हर साल बहुत सारे बच्चे आते थे विजिट करने के लिए, तो यही प्रोसीजर है एग्जैक्टली हम लोग विजिट कराते थे इसलिए पता है, राइट। अब देखो flexing and non flexing type material used for the construction of floor, मतलब जमीन के लिए, जमीन के लिए फ्लेक्सिबल और नॉन फ्लेक्सिबल दो तरीके का। Flexing material made up of synthetic elastomer, जिसमें कुछ इलास्टिसिटी होती है, ये डिपेंड करता है कि किस तरीके के मटेरियल की मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है। क्या है कि भाई इंडस्ट्री की बात है, number of hundreds of types के हमें मैन्युफैक्चरिंग करनी है। कहीं पे सॉफ्ट जिलेटिन की फिलिंग की जा रही है, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल की मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है, कहीं हार्ड जिलेटिन कैप्सूल के शेल बनाए जा रहे हैं, कहीं हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में फिलिंग की जा रही है, कहीं टैबलेट बनाया जा रहा, कहीं ड्राई सिरप बनाया जा रहा, कहीं इंजेक्टेबल्स बनाए जा रहे हैं, राइट, कहीं ड्राई पाउडर बनाया जा रहा है। तो नंबर ऑफ फॉर्मुलेशंस होते हैं इंडस्ट्रीज के अंदर, उसी के अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाता है कि हम उसकी फ्लोरिंग किस तरीके से रखेंगे, ठीक है। नॉन फ्लेक्सिंग की बात करें, नॉन फ्लेक्सिंग सिंपल भाई, फ्लेक्सिंग में फ्लेक्सिबिलिटी होती, नॉन फ्लेक्सिंग में कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। वॉल की बात करें, wall should be made up of non inflammable, आग लग जाए तो ऐसा मटेरियल होता है कि जले नहीं, जैसे ग्लास का, ग्लास का पूरा तो ग्लास का होता नहीं, लेकिन जो विंडोज होती हैं, जो विंडो लगी हुई होती हैं वो ग्लास की होती हैं, है ना भाई। हर रूम में खूब सारी विंडो होती है, इसलिए नहीं होती कि वेंटिलेशन आ सके, इसलिए होती है ताकि उजाला अच्छा लग, उजाला अच्छा खासा आ सके। भाई इंडस्ट्रीज के अंदर कोई भी कोना ऐसा नहीं होगा जो डार्क होगा, बिल्कुल परफेक्ट उजाला सब जगह आपको मिलेगा। ओके, तो हाँ, मटेरियल ग्लास का, stainless steel, minimization of the fungal growth, 1% hydroxyquinoline, pentachlorophenol is added the paint in painting the wall. तो ये केमिकल्स जो है वॉल की जब पेंटिंग की जाती तो उसमें मिला दिए जाते ताकि फंगल और माइक्रोबियल ग्रोथ ना हो सके। ओके, इपॉक्सी रेजिन की बात करें, पेंट में यूज किया जाता है, इससे साइन बहुत अच्छा आता है। ये कहां कहां पे, जैसे कहीं पे पीलिंग हो जाए, अब चाहे पीलिंग जमीन में हो, मतलब कभी-कभी फ्लोरिंग में जो क्रैक होने लगती है, फ्लोरिंग क्रैक होने लगती है, तो हम लोग क्या करते हैं, फिर इपॉक्सी वाले को बुलाया जाता है और इपॉक्सी करके उस सरफेस को चिकना कर दिया जाता है। वही हाल आपकी वॉल पे होता है, वॉल में भी अगर फ्लोरिंग क्रैक होने लगे या गिरने लगे तो फिर उसमें भी क्या करते हैं, इपॉक्सी लगा दी जाती है, तो क्रैक वगैरह होने बंद हो जाते हैं। Ceiling are sealed to prevent the entry of contaminants. Cupboard, drawer, shelves and other equipment kept in aseptic room minimize the possible, otherwise there is the chances of the contamination, है ना। तो कहने का मतलब यह है कि जो सीलिंग वगैरह होती है इस तरीके से बनाई जाती है कि कहीं पे किसी तरह का कोई गैप ना हो, जिसकी वजह से किसी तरह का कोई कंटामिनेशन ना आने पाए। और कपबोर्ड, ड्रॉर, सेल्फ्स, ये सब किसकी, स्टेनलेस स्टील 316 ग्रेड, कौन सी 316 ग्रेड, ये क्या है, ये स्टेनलेस स्टील की ग्रेड होती है, स्टेनलेस स्टील की ग्रेड होती है, तो वहां पे यही वाला स्टील यूज किया जाता है। ओके, अब डोर की बात करें, विंडो की बात करें और अदर सर्विसेज की बात करें, एक बार फिर से देखो, इस एरिया में थोड़ी बहुत लाइट बंद है, है ना, कुछ लाइट बंद की गई है क्योंकि जिस एरिया में काम नहीं चलता उस एरिया की लाइट यूजुअली ऑफ कर दी जाती है, काम चलता है तो लाइट जलती रहती है, ठीक। तो जैसे जिस एरिया का काम भाई बचा के रखना ना बिजली भी। अब देखो डोर कितने परफेक्टली, डोर एकदम बाकायदे जहां पे भी गैप होता है, चाहे नीचे की तरफ हो, चाहे साइड की तरफ, चाहे ऊपर की तरफ, वहां पे गैस, रबर के गैस्केट लगा दिए जाते हैं ताकि रूम के अंदर का जो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है वो मेंटेन रह सके। हर डोर के सामने, हर डोर के सामने एक हाइग्रोमीटर लगा होता है, हाइग्रोमीटर भी लगा होगा और एक बैरोमीटर भी लगा होता है, जो कि रूम के अंदर प्रेशर क्या वो बताएगा, हाइग्रोमीटर बताएगा कि भाई कितना वहां का टेम्परेचर और कितना वहां का रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। रूम में भी देखो ग्लास लगा हुआ है, ऐसा नहीं कि हवा आने के लिए, ये ग्लास से ल्यूमिनस आता है, मींस उजाला आता है। जो विंडो लगी हुई होती है, कोई भी विंडो खुलती नहीं है। देखो सभी जितने भी आपके एरिया होंगे उसमें विंडोज लगी हुई होंगी, काहे की है, ग्लास विंडो है, है ना। किसकी विंडो है, ग्लास की विंडो लगी हुई होती है। ये विंडो क्या काम करती है, इन विंडो से उजाला आता है। जब आप काम करने जाओगे तो आपको ऐसे ही एरिया देखने को मिलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग एरिया में जाओगे तो एग्जैक्टली फिर यही कहोगे सर ने जो दिखाया था ये तो सेम टू सेम वही है, राइट। बिल्कुल इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगी, है ना। तो इस तरीके से डोर होते हैं, इस तरीके से यहाँ पे विंडोज बनाई जाती हैं, ठीक। और भी बहुत सारी सर्विसेज हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। ये देखो यहाँ पे यहाँ पे देखो एरिया पूरी तरह से वर्किंग है। देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, कोई भी रूम का डोर अंदर को नहीं खुलता है, सारे के सारे डोर बाहर की तरफ। देखो बाहर की तरफ को डोर खुल रहा है कि नहीं, एक ये इस रूम का डोर, इस रूम का दो डोर तो दिख गए, ठीक। इस तरीके से देखो साइड में ये स्टेनलेस स्टील के बॉर्डर्स लगे हुए होते हैं, ताकि जब मटेरियल ट्रांसपोर्ट किया जाता है ट्रॉली से तो दीवार से न टकराए, ताकि दीवार को कोई नुकसान ना होने पाए, राइट। इस तरीके से काम किया जाता है। यहाँ पे अलार्म सिस्टम होता है, किसी तरह की समस्या होती है तो अलार्म बज जाता है। तो ये हर इंडस्ट्री का एक कॉमन मैंने बताया, लेकिन हर इंडस्ट्री में यही सारी चीजें इसमें होती हैं। काफी इंटरेस्टिंग है, जैसे जैसे समझोगे, हमको ज्यादा इंटरेस्टिंग इसलिए लगता है क्योंकि इस, इन्हीं सब चीजों में मैंने काम किया है, तो हमको ये बहुत इंटरेस्टिंग और ये भी फील होता है कि शायद तुमको भी इंटरेस्टिंग लग रहा हो, क्योंकि आफ्टर ऑल कोई भी अगर pharmacy कर रहा है तो उसके दो ही तीन सपने होते हैं। एक BPharma कर रहे हो तो एक ड्रग इंस्पेक्टर बन जाओ, है ना, पहले नंबर पे आता है। दूसरे नंबर पे क्या आता है, भाई इंडस्ट्री में अच्छी जॉब मिल जाए। तीसरे नंबर पे आता है कि भाई जीपैट क्वालिफाई करके एक अच्छा कॉलेज मिल जाए जहां से हम एम Pharm कर लें, एम Pharm करके रिसर्च एंड डेवलपमेंट में चले जाएं या रिसर्च करते करते हम फॉरेन में चले जाएं। आर एन डी सेक्टर में जब आप जाते हो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, तो वहां से आपको कई बार होता क्या है कि आप फॉरेन कंट्रीज के लिए अप्लाई करते रहते हो और ऐसा कोई प्रोजेक्ट मिल जाता है जिसमें रिसर्च आपको फॉरवर्ड फॉरेन यानी अब्रॉड की लेबोरेटरी में करने को मिलता है, राइट। और अगर एक बार फॉरेन का प्रोजेक्ट मिल गया तो फिर बंदा इंडिया लौट के नहीं आता, वहीं फर्दर उसको प्रोजेक्ट, अब अगर काम अच्छा है तो वहीं प्रोजेक्ट मिलते रहते हैं। फिर कहते हैं ना, पैसों में आप खेलते नहीं हो, पैसों में आप नहाते हो, पैसों में आप डुबकी लगाते हो। तो pharmacy की फील्ड एक ऐसी फील्ड, अकेली एक ऐसी फील्ड है जहां कभी रिसेशन नहीं आता। बस तुम्हारे अंदर कितना टैलेंट है और कितना पैसा कमा सकते हो इस पे डिपेंड करता है। बताया ना, एक बार जीपैट क्वालिफाई करो, क्वालिफाई करने के बाद आप आर एन डी सेक्टर में जाओ एक सिंगल टाइम और काम करते रहो ईमानदारी से, काम करते करते फॉरेन के प्रोजेक्ट्स के लिए अप्लाई करते रहो। जहां कोई एक सिंगल प्रोजेक्ट मिल गया, जिस कंट्री में चले गए, वहां फिर समझ लो कि फिर तो तुम्हारी लाइफ का टर्निंग पॉइंट वहीं से आ जाएगा, समझे? तो ये चीजें हैं, बड़े बेनिफिट्स हैं। तो door, window and other services की बात करें, door and windows are fitted much close together with the wall. इतना अच्छे से फिट किए जाते हैं कि कहीं कोई गैप नहीं होना चाहिए ना। Windows are kept minimum only for providing illuminance, not for ventilation to minimise opening. Windows का है कि कहीं वेंटिलेशन के लिए जो नहीं है, विंडोज होती हैं लाइटिंग के लिए ताकि उजाला साइन आ सके।
Door minimal as well fitted by maintaining the positive pressure air flow. Positive pressure बाहर का रहता है, निगेटिव प्रेशर रूम के अंदर का रहता है, ताकि जब बाहर को आप खोलते हो और अगर छोड़ दो, छोड़ दोगे तो किधर जाएगा, ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ जाएगा। तो कॉरिडोर का प्रेशर पॉजिटिव, कॉरिडोर का प्रेशर पॉजिटिव, रूम के अंदर का प्रेशर निगेटिव, तो दरवाजा किधर को भागेगा, दरवाजा हमेशा अंदर की तरफ को भागेगा। इसीलिए दरवाजे हमेशा इंडस्ट्री में रूम के बाहर की तरफ को खुलते हैं और बंद अंदर की तरफ होते हैं। तो अपने आप चूँकि अंदर निगेटिव प्रेशर होता है, क्यों निगेटिव प्रेशर होता है, इसलिए रूम के अंदर जो भी मटेरियल बन रहा है वो दूसरे कॉरिडोर में ना जा पाए, दूसरे रूम में ना जा पाए। क्यों? क्योंकि रूम के अंदर निगेटिव प्रेशर है, तो हमेशा कम प्रेशर की तरफ चीजें भागती हैं, ज्यादा प्रेशर की तरफ नहीं भागती। तो कॉरिडोर में पॉजिटिव प्रेशर है, तो कॉरिडोर में तो चीजें भाग, जो आपका मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो वो कॉरिडोर की तरफ नहीं भाग सकती, वो रूम के अंदर ही रहेंगी। इसीलिए क्रॉस कंटामिनेशन बच जाता है, इसीलिए प्रेशर डिफरेंस रहता है, राइट। जितनी भी पाइप है जो भी वॉल में पासिंग की जा रही है वो क्लोजली फिटेड होनी चाहिए। बहुत तरह की पाइपलाइंस होती हैं ताकि क्लीनिंग आसानी से हो सके। गैस सिलेंडर्स वगैरह जो भी हैं कोशिश करना चाहिए एसेप्टिक रूम में नहीं होने चाहिए। Gas connection, pipeline, washing area, ये सब के सब एसेप्टिक रूम से बाहर होने चाहिए। जितनी भी लाइटें हैं ये सीलिंग में फिट होनी चाहिए, जो मैंने बताया ना छत पे फिट होनी चाहिए, और inside the ceiling cover with the glass to avoid the deposition of dust. कैसे होनी चाहिए? ग्लास से कवर्ड होनी चाहिए ताकि लाइट्स के ऊपर डस्ट ना बैठ सके। Okay, the switches of the light should be outside the aseptic area. कहीं पर भी देखो हमने इतना एरिया दिखाया, कहीं पे स्विच नहीं मिलेगा, सबके सब स्विच कहाँ पे होंगे? एरिया के बाहर होते हैं। ओके, फिर पर्सनल एंड प्रोटेक्टिव क्लॉथिंग की बात करें, देखो इस तरीके से, इस तरीके से प्रोटेक्शन होता है। देखो Aseptic area में बिल्कुल कहीं से कहीं से कोई भी चीज इसके अंदर नहीं जा सकती। हेड गियर है, हेड गियर के ऊपर एक्राइलिक का चश्मा लगा है, ये ग्लास का चश्मा नहीं, एक्राइलिक का चश्मा होता है, है ना। फिर हेड गियर को क्या किया इन्होंने, ऊपर से लेके नीचे तक का ये क्या होता है, ये ओवर गाउनिंग होती है। इसके अंदर भी गाउनिंग इन्होंने कर रखी है, उसके ऊपर गाउनिंग क्या, पहले पैर डाला फिर ये जिप से पूरा ऊपर तक बंद कर दिया, ठीक। हैंड ग्लव्स पहने, हैंड ग्लव्स में जो आपकी ओवर गाउनिंग है वो हैंड ग्लव्स के अंदर, ताकि जो हेयर पार्टिकल्स वो बाहर ना जाए। जो जूते पहन रखे हैं उसके नीचे क्या पहन रखा, शू कवर, इसको क्या बोलते हैं, शू कवर पर बोलते हैं ना। तो शू कवर यहाँ देखो लेसेस से फिट कर दिया ताकि इधर उधर झोल झाल ना मारे। तो कंप्लीट प्रोटेक्शन, मतलब अब इस इंसान के अंदर कितनी भी गंदगी रही होगी अब वो गंदगी इस एरिया में नहीं आ सकती। इस तरीके से प्रोटेक्टिव क्लॉथिंग बोलते हैं इसको, ठीक। अब थ्योरी में देखते हैं इसको क्या बोल, क्या कह, क्या कहते हैं। क्लियर?
यस, देखो भाई, the contamination mainly comes from the skin surface of the operators. Basically contamination कहां से? भाई बाहर से आए हो, दूसरे एरिया से आए हो तो दूसरे एरिया का पाउडर आपके हाथों में लग गया, हाथों में लग गया तो क्या हो सकता है भाई, जाहिर सी बात है जब दूसरे एरिया में आपने एंटर किया तो दूसरे एरिया में आपके हाथों का वो जो पाउडर है वो जा सकता है, जिसकी वजह से क्रॉस कंटामिनेशन हो सकता है। इसीलिए गाउनिंग जरूरी है। Person should be neat and clean and reliable to the selected work. इसीलिए डेडिकेटेड पर्सन होते हैं, एक पर्सन को दूसरे रूम में जाने की इजाजत नहीं है। अगर जाना है तो एयर लॉक से होके जाना है ताकि क्रॉस कंटामिनेशन ना हो सके। ठीक, manufacturing practice free from any dermatology, जितने भी लोग होते हैं वहां पे काम करने वाले उनका बाकायदे मेडिकल टेस्टिंग किया जाता है, किसी तरह की कोई स्किन डिजीज उनको नहीं होनी चाहिए। Borne contamination can be controlled by limiting with number of person in clean area. Clean area में जो ऑथराइज्ड पर्सन है, जिसका ऑथराइजेशन है, सिर्फ वही जा सकता है। कंटामिनेशन को रोकने का, कंट्रोल करने का एक बेस्ट तरीका यह भी है कि भाई सभी लोगों को एक्सेस नहीं होना चाहिए एरिया में जाने का। जो ट्रेंड है, जो क्वालिफाइड है, जिसका क्वालिफिकेशन किया गया है, सिर्फ वही आदमी अंदर जा सकता है। They should also skilled in aseptic technique, जो क्वालिफाइड है वही अंदर जा सकता है। और क्या पहन के, should wear the sterile protectives, ठीक, जिसमें क्लॉथिंग लाइक हेडवेयर, हेडगियर हमने बताया, रबर एंड प्लास्टिक के ग्लव्स होते हैं, शेडिंग फेस मास्क जिसको जो एक्राइलिक का बना हुआ है, फुटवेयर में आपके शू कवर हो गए। Okay, all the cloth should be designed to prevent contamination from the body. इस तरीके से बनाए गए हैं कि बॉडी का कोई भी कंटामिनेशन बाहर नहीं जा सकता, जिस तरीके से इस आदमी ने पहन के रखा अभी मैंने आपको दिखाया। Cloth should be sterile and moist heat sterilization. Moist heat या गैस स्टेरिलाइज्ड होते हैं तो किसी तरह का कोई माइक्रोब्स एटलीस्ट क्लॉथ पे नहीं हो सकता। ईच टाइम जितने बार भी ये पर्सन Aseptic area से बाहर जाता है, जितने बार Aseptic area से बाहर जाता उतने बार वो नए गाउन पहनेगा, पुराने गाउन को डिस्पोज कर देगा, पुराने गाउन को दोबारा नहीं पहनेगा वो जब तक कि वो स्टरलाइज होके ना आ जाए। तो जितने बार भी अगर सूसू पॉटी उसको आती है और वो उसके लिए एरिया से बाहर जाता है तो इसको क्या करेगा, डस्ट बिन में या रिजेक्शन बिन में फेंक देगा। वहीं पे रिजेक्शन बिन होगी, वहीं पे इसको फेंक देगा। और जब वापस आएगा वहां से सुसु पॉटी जो भी उसको आई है या लंच के लिए बाहर गया है या किसी काम से भी बाहर गया, जब वापस आएगा तो फ्रेश नया स्टरलाइज्ड गाउन पहनेगा। यह भी एक बेस्ट तरीका है किसी भी एरिया के अंदर कंटामिनेशन को रोकने का। ठीक है, अब क्लीनिंग एंड डिसइंफेक्शन की बात करें एरिया के अंदर जितने दिन होते हैं, कितने दिन होते हैं भाई? हफ्ते में सात दिन होते हैं। कितने? सेवन डेज होते हैं एरिया के अंदर, है ना। तो सात दिन के अंदर डेली का जो सैनिटाइजिंग एजेंट है या डिसइंफेक्शन एजेंट है उसको हर दिन चेंज किया जाता है ताकि कोई माइक्रोब्स इजीली पूरी तरीके से रिमूव हो सके। Disinfection and cleaning procedures are used to removal of microbes and other contaminants. किस लिए यूज किया जाता है? ताकि माइक्रोब्स और कंटामिनेशन को हटाया जा सके। एल्कलाइन डिटर्जेंट्स हो गया, ionic and non ionic surfactant use किया जाता है क्लीनिंग एजेंट में। भाई जो इक्विपमेंट होते हैं जिसमें काम किया जाता है उस इक्विपमेंट को फिर क्लीन किया जाता है। क्लीन करने के लिए डिटर्जेंट्स, आयोनिक या नॉन आयोनिक सरफेक्टेंट का यूज किया जाता है। Okay, various type of disinfection agent prevent the development, development of resistant strain. अगर एक तरीके का डिसइंफेक्शन एजेंट लगातार यूज करते रहे तो जो स्ट्रेन होगा, जो माइक्रोब्स होगा, वो माइक्रोब्स क्या करेगा? रेजिस्टेंस डेवलप कर लेगा। ये रेजिस्टेंस डेवलप ना हो पाए इसीलिए क्या करते हैं, वेरियस टाइप, अलग अलग तरीके के सात के सातों दिन अलग अलग, एक दो तीन चार पांच छह और सात, है ना, सातों दिन अलग अलग डिसइंफेक्शन एजेंट या डिसइंफेक्टेंट एजेंट से हम डिसइंफेक्शन प्रोसेस करते हैं, ताकि मेन रीजन क्या है, इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो स्ट्रेन है वो रेजिस्टेंस ना क्रिएट कर पाए। Different concentration quats, quaternary ammonium chloride बताया था, sodium hypochlorite, ethanol, formaldehyde solution use disinfection agent inside the aseptic room. Chlorhexidine in 70% alcohol used skin disinfectant. Skin को डिसइंफेक्टेंट करने के लिए 70% अल्कोहल और क्लोरहेक्सिडीन को मिक्स करके लगाया जाता है, राइट। तो और भी बहुत सारे डिसइंफेक्शन एजेंट होते हैं जो जिनका क्वालिफिकेशन किया जाता है जिस एरिया में, उन्हीं का इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता है, ठीक। फिर एयर सप्लाई की बात करें, एयर सप्लाई कैसे होती है भाई? Air supply basically HEPA filter से होती है। किससे? हेपा फिल्टर से होती है। तो हेपा फिल्टर क्या? हाई एफिशिएंट पार्टिकुलेट क्या है? एयर, है ना, हाई हेपा, है ना, हेपा फिल्टर, ठीक। तो हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर, है ना, इसको बोलते हैं हेपा फिल्टर। तो ऐसे ही नहीं हेपा फिल्टर बन जाता है, ये ग्रुप ऑफ फिल्टर होता है भाई, कई तरह के। जैसे शुरुआत में जैसे ही फ्रेश एयर अंदर करेगी, अंदर जाएगी, सबसे पहले 10 माइक्रोन का फिल्टर मिलेगा। स्टैंडर्ड में बता रहा हूं, 10 माइक्रोन का। 10 माइक्रोन में जो बड़े बड़े पार्टिकल साइज है वो यहीं इंट्रैप्ड हो जाएंगे, ठीक। आगे जब एयर बढ़ती है तो आगे मिलता है 5 माइक्रोन का, इससे भी छोटे जो पार्टिकल्स हैं वो यहाँ पे ट्रैप्ड हो जाते हैं।
ठीक, मैक्सिमम पार्टिकल्स पांच माइक्रोन तक के यहाँ इंट्रैप्ड हो गए। फिर लास्ट में फिल्टर मिलता है 0.3 माइक्रोन का, जिसको स्पेशली हम हेपा फिल्टर के नाम से जानते हैं, जिसको हम हेपा फिल्टर के नाम से जानते हैं। जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या छोटे-छोटे डस्ट पार्टिकल्स हैं, एटॉमिक साइज में भी हैं, वो भी यहाँ पे रुक जाते हैं, वो भी यहाँ पे रुक जाते हैं। इसीलिए हेपा फिल्टर में माइक्रो फिल्ट्रेशन होता है, राइट। तो HEPA filter use to construction of the vertical and horizontal laminar flow bench. तो ये जो हमने बताया अभी Laminar Aseptic area के लिए, जिससे Aseptic area बनाया जा सकता है, उसके लिए क्या है, हेपा फिल्टर्स का इस्तेमाल। जो एयर जाती है, अगर हेपा फिल्टर ऊपर है तो ऊपर से एयर नीचे की तरफ जा रही है, तो इसको हम वर्टिकल डायरेक्शन या वर्टिकल Laminar फ्लो बोलते हैं। अगर हॉरिजॉन्टली है, अगर हेपा फिल्टर लगा है और पीछे से अगर प्रेशर आ रहा है हवा का खूब तेजी से, राइट, तो उसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल Laminar फ्लो। भी हम दिखाएंगे। तो इसका जो है हम मानते हैं कि हेपा फिल्टर 99.97% प्योर या शुद्ध एयर देता है, जिसमें 0.3 माइक्रोन का फिल्टर लगा होता है। HEPA filter tested efficiency DOP, dioctyl phthalate, इससे एफिशिएंसी टेस्ट करते हैं कि कितना पार्टिकल कहीं कोई लीक तो नहीं आ गया। भाई कई बार होता ना कि डैमेज हो गया मान लिया, कैसे पता चलेगा, हमारे पास तो कोई ऐसा वो नहीं, तो उसके लिए हम लीक टेस्ट करते हैं। लीक टेस्ट किससे करते हैं, डीओपी टेस्ट, जिसको हम बोलते हैं डीओपी टेस्ट, है ना, कोल्ड डीओपी या hot DOP, air flow resistance test बोलते हैं, कितना एयर फ्लो रोकता है ये। Used air filter manufacturing various testing agencies, तो अलग-अलग तरह की एजेंसीज होती हैं जो बीच-बीच में आके, कोई महीने पे, कोई दो महीने पे, कोई तीन महीने पे आके इनकी टेस्टिंग करके जाती हैं, या छह महीने पे, जितनी भी उनकी कैलिब्रेशन की वैलिडिटी डेट होती है उस हिसाब से आउटसाइड की एजेंसीज आती हैं और इसका कैलिब्रेशन बाकायदे करके जाती हैं। अब Laminar फ्लो इक्विपमेंट की बात कर लेते हैं भाई। Laminar air flow is an enclosed bench cabinet. कैसा है? इनक्लोज्ड मतलब क्लोज्ड सिस्टम है, ठीक, क्लोज्ड है बेंच बिल्कुल इसी तरीके से। It is design to prevent contamination of the biological sample. अब ये बताओ, जो चीजें मैं पढ़ा रहा हूं ये समझ में आ रही कि नहीं? रणधीर, अंश, योगेश, जो चीजें पढ़ाई जा रही हैं ये समझ में आ रही कि नहीं, ये बताओ पहले, बताओ फिर हम आगे बढ़े। यस, समझ में आ रही? यस रणधीर, तुम्हारा क्वेश्चन है मैं किस कंपनी में काम करता था। डियर, एक कंपनी है एल्केम लेबोरेटरीज। कौन सी? एल्केम लेबोरेटरीज है ना। ये कहाँ है? ये दमन में है। दमन दीव का नाम सुना होगा तुमने, ठीक है, दमन दीव का नाम। लगभग साढ़े छह साल हमने यहाँ पे काम किया, साढ़े छह साल। दमन क्या है? एक समुद्र का एरिया है। ये योगेश तुमको पता होगा, योगेश तुम महाराष्ट्र के हो ना?
योगेश, अगर कोई महाराष्ट्र का है तो महाराष्ट्र से डेढ़ दो सौ किलोमीटर के आसपास दमन की डिस्टेंस पड़ती, विरार के पास में है, है ना। वापी रेलवे स्टेशन पड़ता है, वहां से तेरह किलोमीटर है, सुने हो ना, है ना। तो दमन दीव का नाम सुना होगा तुम लोगों ने, यस, योगेश को पता होगा, है ना, हमने बताया ना। तो योगेश, मैं जब यहाँ पे था तो एक विरार में, विरार में जीवदानी माता का मंदिर है, तो काफी ऊपर बहुत सारी सीढ़ियां चढ़ के जाना पड़ता था, तो मैं अक्सर जाता था वहां पे, है ना। और वैसे भी विरार ही एक ऐसा स्टेशन है जहां से मुंबई के लिए मेट्रो स्टार्ट होती है लोकल की, ठीक। तो साढ़े छह साल मैंने यहाँ पे काम किया। उसके बाद चूंकि मैं यूपी का रहने वाला हूं तो कोशिश यही थी कि घर से बहुत दूर घर के पास पहुंचा जाए। फिर यहां से स्विच किया हमने सन फार्मा, इंडिया की one of the top company है। कौन सी? सन फार्मा, है ना। सन फार्मा का जो मेन मदर प्लांट है, यानी जो मेन प्लांट है वो वडोदरा में है। योगेश वहां रह चुके हो, विरार में भी तो कंपनियां भी हैं, है ना। सन फार्मा, है ना, सन, सन फार्मा में काम किया हमने करीब दो साल के आसपास, लगभग दो साल, दो साल ढाई साल के आसपास हमने सन फार्मा में काम किया। उसके बाद ये हुआ कि यार वडोदरा भी बहुत दूर है। वडोदरा में जो एयरपोर्ट सर्किल है जहां से प्लेन उड़ते हैं उसी के बगल में रहता था, तो वहां से कनेक्टिविटी आसान रहती थी, फ्लाइट पकड़ो अपने घर पहुंच गए। फिर उसके बाद हमने फिर इंटरव्यू दिया, उत्तराखंड में एक जगह है रुड़की। कौन सी जगह है? रुड़की, है ना। यहां है Jubilant life science, Jubilant life science, है ना, ये कंपनी है। यहां पे लगभग हमने डेढ़ से दो साल यहां पे काम किया, डेढ़ से दो साल हमने यहां पे काम किया। उसके बाद कुछ फैमिली इश्यूज ऐसे थे जिनकी वजह से मैं घर के पास आना चाहता था। उसके बाद फाइनली जुबिलेंट के बाद हमने लैंड कर दिया सीधा अपने घर पे। तो दस साल हमने इन्हीं तीन कंपनियां में, जो कि काफी अच्छी कंपनियां हैं। सन फार्मा अंश कहाँ पे काम करते, क्योंकि ये तो कई जगह पे ना, जैसे आपके उत्तराखंड में पौंटा साहिब पे है, रैनबैक्सी को टेक ओवर किया। इसका जो मेन मदर प्लांट है जिसकी हंड्रेड परसेंट यूएस सप्लाई है, वो खाली और सिर्फ और सिर्फ आपके कहाँ पे है, उसकी बनाई दवा इंडिया में नहीं बिकती, वो आपका वडोदरा में है, बाकी सिक्किम में है, बद्दी में है, है ना, इंदौर में। तो यहाँ की जो आपको कम, जो मिलेंगी मोस्टली आपको जो दवाएं हैं उस पर जब सन फार्मा देखोगे पीछे तो मोस्टली आपको या तो उत्तराखंड का एड्रेस मिलेगा या सिक्किम का एड्रेस मिलेगा ज्यादातर केसेस में, राइट। यस रणधीर क्लियर? तो देखो जब भी काम करो एमएनसी कंपनी में, बड़ी कंपनियों में काम करो, कंपनियों में काम करने से आपको एक्सपोजर मिलता है बहुत बढ़िया, ठीक है। तो चलो अब Laminar फ्लो के बारे में, हाँ बताओ भाई रणधीर, बताओ भाई क्या क्वेश्चन है? यस बोलो।
जल्दी फास्ट बोलो। अब Laminar फ्लो हम लोग पढ़ेंगे कल के लेक्चर में। योगेश स्टीरियो chemistry सिलेबस में कहाँ है तुम्हारे डियर? सिलेबस दिखाओ अपना, सिलेबस सेंड करो। स्टीरियो chemistry तो है ही नहीं, क्योंकि chemistry में जितना कुछ था तुम्हारे 3rd सेमेस्टर में हमने खत्म कर दिया। आफ्टर B Pharm बताया ना मैंने भाई, आफ्टर B Pharm तुम मैन्युफैक्चरिंग में जा सकते हो, तुम क्वालिटी, क्वालिटी कंट्रोल में जा सकते हो, है ना, तुम क्वालिटी एश्योरेंस यानी क्यूए में जा सकते हो, तुम F and D formulation and development sector में जा सकते हो। तो बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहां तुम जा सकते हो। अगर इंडस्ट्री में जाना है तो मार्केटिंग कर सकते हो, अगर मार्केटिंग में जाना है, राइट। अगर एम Pharm करना है तो जी पैट क्वालिफाई कर लो, जी पैट क्वालिफाई कर लो, बारह हजार रुपए पर मंथ तुमको स्टाइपेंड मिलेगा पढ़ने के लिए। ओके, चलो भाई, रेस्ट हम लोग जो है Laminar फ्लो और आगे पढ़ेंगे हम लोग कल के लेक्चर में। चलो भाई, बाय बाय।